अगर आपको नब्बे के दशक की कुछ ऐसी फिल्में देखनी है जो न सिर्फ रोमांस और कहानी के मामले में परफेक्ट हों बल्कि उनका सस्पेंस भी गजब हो तो ये फिल्में ज़रूर देखें। ये फिल्में थ्रिलर होते हुए भी ऑडियंस के रोंगटे खड़े करने के लिए काफ़ी थीं। तो चलिए इन्हीं फिल्मों की बात करते हैं और जानते हैं कि नब्बे के दशक की सबसे मज़ेदार थ्रिलर फिल्में कौन सी थीं। Shahrukh Khan को best actor in negative role का किरदार दिलाने वाली ये फिल्म इतनी रोचक है कि इसमें हीरो से ज़्यादा विलेन का किरदार अहम है। डर फिल्म में जिस तरह से Shahrukh Khan और जूही चावला का रोल है, इसमें अमेजिंग है। ये फिल्म आपको उस लेवल पर ले जाएगी जहां शाहरुख की एक्टिंग से आपको डर लगने लगेगा। इनके अलावा भी दरार, अंजाम जैसी फिल्मों ने थ्रिलर के नाम पर अपनी जगह बनाई है। नब्बे के दौर में थ्रिलर फिल्मों का अपना अलग रुतबा था और यकीनन कहानी के मामले में बॉलीवुड काफ़ी तरक्की कर रहा था। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर ज़रूर करें। इस लिस्ट में हमारी अगली फिल्म है उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई boby Deol की गुप्त। दुनिया हसीनों का मेला गाने से शुरू होकर फिल्म गुप्त में जितने ट्विस्ट और टर्न आए हैं वो तो आपको पता ही होंगे। फिल्म गुप्त में आखिर में जब कातिल का पता चलता है तो लोगों को यकीन नहीं होता कि वाकई कहानी को कैसे मोड़ा गया है। फिल्म में boby Deol, काजोल और मनीषा कोइराला का बहुत ही अच्छा रोल है और बाकी सभी एक्टर्स ने इस फिल्म को एक कल्ट क्लासिक बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। हमारी इस लिस्ट में अगली फिल्म खिलाड़ी कुमार यानी akshy Kumar की है। साल उन्नीस सौ बानवे में रिलीज हुई फिल्म खिलाड़ी। एक समय पर यह फिल्म कॉमेडी लगती है और दूसरे समय पर आपको पता चलता है कि हंसते खेलते स्टूडेंट्स के बीच एक खून हो जाता है। फिर शुरू होती है कातिल को तलाश करने की कोशिश जो फिल्म के अंत तक चलती रहती है। इस फिल्म की खास बात यह है कि ये इतनी जल्दी कॉमेडी फिल्म से थ्रिलर फिल्म बनती है कि आपको अचानक शौक लगता है। कहानी के मामले में ये काफ़ी अच्छी है और आखिर तक कातिल के नाम को सस्पेंस रखा जाता है। हमारे लिस्ट में अगली फिल्म बॉलीवुड के किंग Shahrukh Khan की है। साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई Shahrukh Khan की बाजीगर। अगर नब्बे के दशक की थ्रिलर फिल्मों की बात हो रही है और फिल्म बाजीगर का नाम इसमें नहीं लिया जाए तो ऐसा हो ही नहीं सकता है। बाजीगर एक अलग ही लेवल की फिल्म थी जिसने नब्बे के दशक में Shahrukh Khan का एक नया रूप दिखाया था। इस फिल्म में शिल्पा शेट्टी को मारने वाला सीन बताता है कि Shahrukh Khan की अदाकारी एक हीरो से विलेन तक सिर्फ दो सेकंड में ही पहुंच सकती है।